पे हम लोग कैसे बोलते हैं, किस स्ट्रक्चर का यूज करते हैं समझेंगे। या आप ऐसे ही बोलते होंगे, कुछ अलग सेंटेंस बोलते होंगे। जैसे बोल दिया जाए उसका माइंड तुरंत करप्ट हो जाता है, मतलब कुछ भी हो जाता है। जैसे बोल दिया जाए कि उसकी मम्मी डिप्रेस में चली जाती है, या ऐसा बोल सकते हैं उसकी बहन किसी चीज़ को बढ़ा चढ़ाकर दिखाती है। ऐसे जब बोलने तो कैसे हम लोग कहाँ से किस स्ट्रक्चर का यूज़ करेंगे समझेंगे। नेक्स्ट अगर देखा जाए कुछ अलग से दूसरे का सेंटेंस बोल दिया जाए, कैसे बोलते होंगे कि उसकी, या बोल दी जाए वह मेरे प्रपोजल को मान गया है, या ऐसे ही बोल सकते हैं मैं जो कह रहा हूँ तुम्हें उससे ज़रूर सहमत होना चाहिए, या ऐसे ही बोल सकते हैं वह नहीं माना अपने बच्चे को गवर्नमेंट स्कूल भेजने के लिए। जब भी आप ऐसे सेंटेंस बोलेंगे तो बहुत सारे प्रॉब्लम्स होते हैं, सबके स्ट्रक्चर अलग होते हैं। तो हमने आज कुछ इंपॉर्टेंट स्ट्रक्चर के साथ में एग्जाम्पल भी लिखे हैं, तो उनको हम समझते हैं। सबसे पहला लिखा है, सबसे पहला लिखा I am willing to start a new business for my business. सबसे पहला लिखा है I am willing to start a new office for my, सबसे पहला लिखा है I am willing to start a new office for my business. ठीक है, आप समझते हैं। तो पहला इसमें लिखा है जो देखा जाए तो willing to, willing to total different दिखाई दे रहा है। तो इसका मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है किसी चीज़ को करने का मन करना। जैसे कोई भी चीज़ करने का मन करना, जैसे फॉर एग्जांपल हमारा पढ़ने का मन कर रहा है, खाने का मन कर रहा है, कुछ भी करने का मन कर रहा है, तो वहाँ पे देखो कोई भी का जो हमका, अ, मन कर रहा है तो वहाँ पे हम लोग willing to का यूज़ करेंगे। कैसे? इसका स्ट्रक्चर होता है आपका सब्जेक्ट हो जाएगा प्लस हेल्पिंग वर्ब हो जाएगा, जैसे is M are was were जो भी होगा। उसके बाद हम लोग लगाएंगे willing to का यूज़ करेंगे, उसके बाद वर्ब का फर्स्ट फॉर्म, फिर इसके बाद अदर वर्ड हो जाएगा। ठीक है, तो ये चीज़ हो जाएगा। जैसे लिखा I am willing to start a new office for my business, मेरा नया, मेरे, मेरा, माय, मेरे बिजनेस के लिए एक नया ऑफिस खोलने का मन कर रहा है, स्टार्ट करने का मन कर रहा है। नेक्स्ट लिखा है he is not willing to eat fast food, उसका फास्ट फूड खाने का मन नहीं कर रहा है। ठीक है, तो ये हो जाएगा। नेक्स्ट लिखा है his friend is prone to over confidence. ऐसे अगर देखा जाए तो यहाँ पे हमने डिफरेंट देखा जाए तो prone to है, इसका मतलब होता है कि किसी चीज़ की मतलब आदत हो जाना। जैसे बोल दीजिए किसी, जैसे फॉर एग्जांपल कि इसमें लिखा है जैसे his friend is prone to over confidence, उसका मतलब जो दोस्त है ना, उसके दोस्त की जो देखा जाए तो ओवर कॉन्फिडेंट होने की आदत है। ठीक है, friend is prone to over confident मतलब उसका जो दोस्त है, उसके दोस्त की जो, अ, आदत है तो क्या है, ओवर कॉन्फिडेंट की है। ठीक है, इस तरह बोल दें, या जैसे इसका एग्जाम्पल स्ट्रक्चर हो जाएगा आपका, सब्जेक्ट हो जाएगा प्लस हेल्पिंग वर्ब हो जाएगा जो भी is M R was were, उसके बाद आपका prone to हो जाएगा प्लस नाउन या बी फर्स्ट यानी जेरेंड का यूज करते हैं, ठीक है, बी फॉर बी वर्ब के साथ I N G. Next लिखा है his mind is prone to corrupt, उसका माइंड तुरंत करप्ट हो जाता है, ठीक है, तो यहाँ पे ये हो जाएगा prone to का यूज। नेक्स्ट लिखा है her family consented to donate her body part. अब इसमें देख सकते कैसे है, इसमें देखा जाए तो consented to का यूज जो होता है इसका मतलब होता है कि किसी चीज़ को मान जाना, किसी चीज़ से सहमत हो जाना। जैसे फॉर एग्जांपल हम कहीं पढ़ने जाना चाहते हैं लेकिन हमारे फैमिली वाले मानते नहीं, लेकिन मान जाए तो वहाँ पे हम लोग कंसेंटेड का यूज़ करेंगे। तो यहाँ पे हो जाएगा her family consented to donate her body part, मतलब पहले उसकी फैमिली कंसेंट नहीं थी, मतलब सहमत नहीं थी, लेकिन बाद के बाद बाद में वो सहमत हो गए, तो ये हो गया हर फैमिली, उसकी फैमिली कंसेंट हो गई डोनेट, उसका उसको बॉडी पार्ट अपना, वो बॉडी पार्ट अपना डोनेट करना चाहती थी तो बाद में सहमत हो गए कि अब कर सकते हो, तो यहाँ पे हो जाएगा consented to का यूज़। तो इसका स्ट्रक्चर हो जाएगा आपका subject plus helping verb plus consent to, consented to plus noun हो जाएगा, फिर वर्ब का I N, verb का फर्स्ट टर्म फॉर्म लगा सकते हैं, फिर अदर वर्ड भी लगा सकते हैं। Subject plus helping verb plus consented to plus noun या वर्ब का first form plus other word, जो भी जैसा सेंटेंस होगा वैसे लगाएंगे। तो यहाँ पर होगा her family consented to donate her body part, उसकी फैमिली सहमत हो गई उसके बॉडी पार्ट डोनेट करने के लिए, तो ये हो जाएगा। हमने कितने देखे, तीन देखे। तो पहला देखा हमने willing to का यूज़, दूसरा देखा prone to का यूज़, तीसरा हमने देखा consented to का यूज़। तो I hope आपको समझ में आएगा। Thank you, thank you watching this video.